Welcome back to shweta kitchen and tips. तो फ्रेंड्स, आज फिर से बहुत ही कमाल की वीडियो लेकर आ गई हूँ जो कि आपके बहुत ही काम आने वाली है। इसमें ऐसी ऐसी ट्रिक्स आपके साथ शेयर करूँगी जो कि आपके रोज़ के कामों को बहुत ही आसान कर देगी। तो चलिए शुरू करते हैं। पसंद आएगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। यहाँ पे सबसे पहले ट्रिक मैं किचन टॉवल को लेके दे रही हूँ। देखिए, किचन में ना टॉवल को ऐसे ही कहीं भी रख देने से टॉवल गंदी हो जाती है या फिर इधर उधर कहीं दब जाती है। तो आप एक बैंगल ले लीजिए, चूड़ी जो हम पहनते हैं, एक रबर बैंड, और इस तरीके से आप बैंगल में इसको फंसा दीजिए, जैसे आप वीडियो में देख पा रहे हैं। बस इसी तरीके से अगर आप फंसा देते हैं तो ये इधर उधर ज़रा सा भी हिले डुलेगा नहीं और आप बहुत ही आसान तरीके से इसे ऑर्गेनाइज़ कर पाएंगे। मतलब कि इसे आप अपने किचन में कहीं भी इसे टांग सकते हैं, जिससे कि आपको इसे यूज़ करने में भी आसानी होगी और ये बहुत ही आसानी से मिल भी जाएगा। और जब भी आपको इसे धुलना हो, आप रबड़ को निकालिए और टॉवेल को निकाल के आराम से इसे क्लीन कर लीजिए। ये बहुत ही छोटा सा जुगाड़ है, लेकिन आपका काम बहुत ज़्यादा आसान कर देगा। तो ये देखिए, इस तरीके से मैंने इसमें अच्छे से इसे अटैच कर दिया है। आपको देखकर ही समझ आ गया होगा, ये थोड़ी सी टॉवेल छोटी है, अगर आपकी टॉवेल बड़ी है तो और भी ज़्यादा अच्छी लगेगी देखने में भी और काम भी बहुत बढ़िया करेगी। ये तो मैंने सिर्फ आपको आइडिया देने के लिए यूज़ किया है। अगर ये ट्रिक आपको ज़रा से भी पसंद आई होगी तो लाइक शेयर ज़रूर कर लीजिएगा। अब देखते हैं अगली ट्रिक। तो देखिए फ्रेंड्स, मिक्सर जार का यूज़ हम सब करते हैं, लेकिन उसे हम अंदर से तो क्लीन कर देते हैं और ये पीछे की साइड में ना थोड़ा थोड़ा सा जब कोई भी चीज़ इसमें हम पीसते हैं वो गिरता रहता है, तो आप देखेंगे कि धीरे धीरे से इसमें दाग लग जाता है, फिर वो जम जाता है, जो कि इतना ज़िद्दी होता है कि इसे साफ़ करना बहुत मुश्किल होता है, बहुत ही बड़ी महाभारत होती है समझ लीजिए। तो इसको साफ़ करना सिर्फ और सिर्फ चुटकी का काम है। सबसे पहले तो इसे आप उल्टा करके रख दीजिए और आपके घर में खाने वाला सोडा होता ही है ना, बस वही आधा चम्मच इसमें आप डाल दीजिए, जैसे कि मैंने डाला है। उसके बाद आपको लेना है नींबू, तो बस इसके ऊपर आप नींबू डाल दीजिए। यहाँ पर देखिए, पहले मैंने एक छोटा पीस नींबू का लिया है, डाल रही हूँ, और अगर मुझे कम लगेगा तो मैं यहाँ पर आधा नींबू और डालूँगी। तो आप मान के चलिए कि जो मीडियम साइज़ का नींबू होता है वो इसमें एक नींबू पूरा लग जाएगा। यहाँ पर देखिए, इस तरीके से आपको सिर्फ इसके ऊपर नींबू डालना है, जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ, और इसमें कुछ भी नहीं करना है। जैसे आप इस पर नींबू डालेंगे तो आप देखेंगे कि इसमें बबल्स आना शुरू हो गए, मतलब सोडे ने अपना काम करना शुरू कर दिया है। अभी देखते ही देखते ये बहुत ही आसानी से क्लीन हो जाएगा। आप देख रहे हैं जैसे ये उबल रहा हो, इस तरीके से इसमें बबल्स आ रहे हैं। तो बस आप चाहे तो अपनी फिंगर की मदद से इसे हल्का सा आप इस तरीके से करेंगे, देख ध्यान से देखिए तो आपको समझ आ रहा होगा कि कैसे आराम से ये निकल रहा है। आप चाहो तो फिंगर की मदद से इसे क्लीन कर सकते हो या फिर आप जो टूथब्रश होता है उसका भी यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हो।
और ये इससे बहुत ही बढ़िया तरीके से क्लीन हो जाएगा। आप देखिए पहले ही बिना ब्रश लगाए मैं आपको दिखा रही हूँ कि कितना ज़्यादा क्लीन हो चुका है, लेकिन मैं हल्का सा ब्रश लगा देती हूँ कि जो इसके बीच बीच में उबड़ खाबड़ जगह बनी होती है ना, वो भी अच्छे तरीके से क्लीन हो जाए। तो देखिए बहुत अच्छे तरीके से क्लीन हो चुका है। मैंने बिल्कुल भी वीडियो को कट नहीं किया है, ना ही स्किप किया है, पूरा वीडियो आपको दिखाया है। ये बहुत ही अच्छे से बिल्कुल कम टाइम में चुटकियों में बिल्कुल साफ़ सुथरा हो जाता है, बिल्कुल चमकदार, जैसे कि बिल्कुल नया नया अभी अभी आप लेकर आए हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने पानी डाल दिया और आपको दिखा रही हूँ कि देखिए बिल्कुल साफ़ हो गया है, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से शाइन कर रहा है। तो ये छोटा छोटा ट्रिक यूज़ करके आप अपने टाइम को बचा सकते हैं, साथ ही अपने घर की चीज़ों को बहुत ही लंबे टाइम तक चला सकते हैं। अब देख लेते हैं अगली ट्रिक। केला खाने के बाद केले के छिलके को कभी भी मत फेंकिए, इसका बहुत ही यूज़ कर सकते हैं आप, बहुत ही पैसे बचा सकते हैं इससे। तो उनमें से एक ऐसी छोटी सी ट्रिक आपके साथ शेयर कर रही हूँ। देखिए केले के छिलके को मैंने ले लिया है एक पीस और मैं इसे हाथ पे करके आपको दिखा रही हूँ। आप सेम चीज़ फेस पे कर सकते हैं। हल्के हल्के हाथ से अपने हाथ पे इसे मैं रब करूँगी। जहाँ पर आपको काला काला निशान दिखे वहाँ पर थोड़ा ज़्यादा कीजिएगा और उसके बाद आप डिफरेंस देख लीजिए। अभी तो सिर्फ मैंने इस पर रब किया है, अब मैं धुलकर भी आपको दिखा देती हूँ। तो देखिए ये वाला आपको हल्का हल्का सा काला दिख रहा होगा और जिस पे मैंने केला अभी केले के छिलके को मला है वो साफ़ दिख रहा होगा। तो इसे धुल के दिखा रही हूँ मैं आपको और बहुत ही सॉफ्ट हो जाता है। ये छोटा सा ट्रिक है लेकिन बहुत ही कमाल का है। सेम चीज़ आप फेस पे भी अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पर अगली ट्रिक देखते हैं। तो एक बाउल में मैंने थोड़ा सा पानी ले लिया है और साथ में जो एक्सपायरी दवा होती है इसे आप कभी भी मत फेंकिए। यहाँ पर एक्सपायरी दवा ले ली है मैंने, इसका बहुत ही कमाल का आपको जुगाड़ बताने वाली हूँ जिससे आप बहुत ही ज़्यादा पैसे भी बचा सकते हैं और अपने परिवार को सेफ भी रख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने दो टेबलेट ली है, आपको जितना यूज़ लगे आप उतना ले सकते हैं। ये दोनों ही टेबलेट जो है यहाँ पर एक पेपर में मैंने रख ली है, बच्चों की नोटबुक का पेपर ले सकते हैं आप या फिर कोई भी ऐसा पेपर। बस इसे हमें हल्का सा पीसना है। आप बेलन की मदद से इसे हल्के हल्के से रब करें, मतलब कि दबाएंगे तो ये बहुत ही अच्छे से बारीक हो जाएगा, बिल्कुल पाउडर की फॉर्म में आ जाएगा। तो ये देखिए ये बिल्कुल पाउडर बन चुका है। और फ्रेंड्स छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। अब यहाँ पे इसका यूज़ आप ऐसे भी कर सकते हैं, लेकिन अगर पानी में मिलाएंगे ना तो ये कोने कोने तक पहुँचेगा। तो हल्का सा गुनगुना पानी लेना है आपको, या फिर आप नॉर्मल पानी ले सकते हैं, लेकिन अगर गुनगुना पानी लेते हैं तो रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा मिलता है, मतलब थोड़ा गर्म पानी। यहाँ पर इसे मिक्स कर लेना है। उसके बाद इसे आपको डालना है बेसिन में, मतलब बर्तन धुलते हैं वहाँ पर डालना है। और डालने के बाद उसके ऊपर कोई कैप, कोई वज़न चीज़ रख दीजिए ताकि जो भी कीड़े मकोड़े हैं वो निकल के ऊपर की तरफ ना आए, वो सीधा बाहर की तरफ चले जाएँ। बहुत ही छोटा सा लेकिन बहुत ही कमाल का जुगाड़ है। तो केले के छिलके का ही दूसरा एक ट्रिक बता रही हूँ जो कि बहुत ही कमाल का है। यहाँ पे आपको छिलका ले लेना है उसके बाद इसको कैंची की मदद से या फिर चाकू की मदद से छोटे छोटे पीस इसके काट लेने हैं। तो यहाँ पर जब तक मैं इसे कट कर रही हूँ तब तक आप फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए मैंने यहाँ पर स्पीड बढ़ा दी है ताकि आप बिल्कुल भी बोर ना हो। यहाँ पर केले के छिलके को मैंने काट लिया है। उसके बाद यहाँ पे जो डंठल है आप उसे भी इस तरीके से डाल दीजिए। अब इसे आप किसी भी ऐसे बर्तन में रख दीजिए जिसका यूज़ आपको नहीं लगना हो, मतलब जल्दी से नहीं लगना हो, दो तीन दिन। यहाँ पे इसमें पानी डाल के आप इसे दो तीन दिन छोड़ दीजिए। उसके बाद इसे अपने घर के पेड़ पौधों में डाल दीजिए, बहुत ही अच्छी ग्रोथ होगी। अब यहाँ पर देख लेते हैं अगली ट्रिक। तो देखिए यहाँ पर मैं ये ट्रिक बैगन से देने वाली हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, बैगन जो होता है ना सबको पसंद होता है, लेकिन जो बैगन में बीज होते हैं उसकी वजह से जो हम सब्ज़ी बनाते हैं या फिर जो recipe बनाते हैं वो बहुत अच्छी नहीं बन पाती है। या फिर बैगन की सब्ज़ी खाते समय बहुत लोगों को बैगन के बीज नहीं पसंद होते हैं। तो उसको निकालने का एक बहुत ही सिंपल सा ट्रिक आपको बता रही हूँ। आप ले लीजिए बेलन, जिसे हम रोटी बेलते हैं, सिंपल वही बेलन आपको लेना है और उसके बाद यहाँ पे प्रेस करना है। तो देखिए ये गोल वाला बैगन भी आप यहाँ पर यूज़ कर मतलब ले सकते हैं और लंबा वाला भी। तो हल्का हल्का सा आपको प्रेस करते हुए इसे बेल देना है। हल्का प्रेस करेंगे तभी इसका जो बीज है ना वो अंदर से ढीला हो जाएगा और फिर आप इसे आसानी से निकाल सकते हैं। तो देखिए मैंने बेल दिया है। अब मैं आपको प्लेट में निकाल कर इसको दिखा देती हूँ कि कितनी आसानी से ये निकल जाएगा। अब इसे मैं कट कर लेती हूँ और ये देखिए कट करने के बाद आप देख पा रहे हैं, ये आप तभी कीजिए जब आपको इसे बनाना हो तुरंत से। तो यहाँ पे देखिए बस इसको आप इस तरीके से झटकेंगे तो भी इसमें से सारा बीज निकल जाएगा। आप इसे लाइव देख सकते हैं। मैं इसे इस तरीके से काटने के बाद टैप टैप कर रही हूँ, ये इसमें से सारे बीज निकल के बाहर गिर रहे हैं। या फिर अगर आपको पूरा ही निकालना है, पूरी तरीके की एक भी बीज ना रहे, तो आप चाकू की मदद से जो इसमें चिपके हुए या फिर फंसे हुए बीज हैं इस तरीके से निकाल दीजिए। तो इस तरीके से बैगन में एक भी बीज नहीं रह जाएगा। और फ्रेंड्स ये छोटी छोटी ट्रिक का यूज़ करके आप अपने घर के कामों को बहुत ही आसान बना सकते हैं, साथ में अपना टाइम भी बचा सकते हैं, पैसे भी बचा सकते हैं और अपने परिवार को भी सुरक्षित रख सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये छोटी छोटी ट्रिक्स आपके बहुत काम आई होंगी। अगर आपको ज़रा सी भी ये ट्रिक्स पसंद आ रही हों तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार भरा सपोर्ट ज़रूर दीजिए। तो यहाँ पे देखिए ये पूरा बैगन मैंने आपको यहाँ पर निकाल कर दिखा दिया, सिर्फ एक पार्ट का निकाला है।